हेलो एवरीवन, आज हम लोग header, footer, page number और कुछ ऑप्शन बचे हुए हैं insert सेक्शन के, उसको डील करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। header footer document का वह पार्ट होता है, वह सेक्शन होता है जिस पे आप कुछ राइट करते हो तो वह document के हर पेज पे जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे डबल टैप करता हूँ। हेडर को एक्टिव करने के लिए आप डबल टैप करेंगे टॉप पे तो ये हेडर एक्टिव हो जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे डॉटेड लाइन है और डॉटेड लाइन के ऊपर जितने भी आपको एरिया दिख रहे हैं इसमें आप कुछ भी राइट करोगे वो हर पेज पे जाएगा। यही है हेडर। सेम चीज़ आपको आपको फुटर के नीचे मिल जाएगा, यानी कि नीचे मिल जाएगा। इसे हम फुटर बोलते हैं। देख सकते हैं यहाँ फुटर लिखा भी हुआ है और डॉटेड के नीचे जो भी एरिया है वो फुटर होता है। ठीक है, इस पर आप कुछ भी राइट करोगे तो वो भी हर पेज पे जाएगा, यानी कि आपको इस सेक्शन पे जाएगा, सेकंड पेज पे भी जाएगा, थर्ड पेज पे भी जाएगा। फिलहाल मैं क्या करता हूँ, टॉप पेज पे कुछ हेडर देता हूँ। जैसे ये document है, मैं इसको टाइटल देता हूँ, ये यहाँ से P A D H O Padho dot com e book, E double O E double E B double O K e book. इसको सेंटर कर देते हैं और कंट्रोल ए के कंट्रोल बी कर देते हैं, थोड़ा सा फॉन्ट बढ़ा देते हैं और इसको हम कलर फिल कर देते हैं। देख सकते हैं मैंने इस तरह से मैंने कुछ लिख लिया है। ये आपको हर पेज पे जाएगा, ये चीज़ आपको हर पेज पे जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी गया है, अगले पेज पे भी गया है, ये हर पेज पे जा रहा है, यानी कि ये हेडर है। और मैं फुटर पे कुछ डालना चाहता हूँ, यहाँ पे डबल टैप करूँगा और देख सकते हैं फुटर यहाँ पे आ चुका है, by R A M A N S I R Raman sir मैंने लिख दिया है। ये भी आपको हर पेज पे जाएगा। देख सकते हैं आप, ये अगले पेज पे भी आ गया है और इसके अगले पेज पे भी ये चीज़ है, तो ये हर पेज पे जाएगा। तो ऐसे करके आप header footer का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आपको page number आता है। अगर आप page number डालना चाहते हैं तो आप page number पे page number पे क्लिक करेंगे और bottom of the page select करेंगे। ये बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है कि आपको कहाँ से लेना है। मैं यहाँ पे बॉटम ऑफ the page पे लेता हूँ और इस पर डिजाइन, ये डिजाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसको करने के बाद आपको हर पेज पे ये जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे page number वन है और page number टू आगे होगा। ठीक है, page number टू आगे है। अब आपको header footer से निकलना है तो डबल टैप कर सकते हैं आपको यहाँ पे, यानी कि इस डॉटेड लाइन के ऊपर आप कहीं भी क्लिक करेंगे तो आप header footer से बाहर आ सकते हैं। यानी तो आप देख सकते हैं यहाँ क्लोज header एंड footer है, इसको भी क्लिक करके आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं बंद करने के लिए header footer को। तो मैं यहाँ पे इसको क्लिक करके बंद कर देता हूँ। देख सकते हैं header footer बंद हो चुका है और मैं अब मेन पेज पे आ चुका हूँ, मेन कंटेंट पे आ चुका हूँ। इस पर हमें लिख सकता हूँ। देखा आपने कि कैसे हमने header footer और page number का इस्तेमाल किया। इसके बाद है text box. Text box यानी कि आपको अपने document पे कहीं पे भी कुछ नोट्स वगैरह लिखना है या हिंट देना है या कुछ ऐसे एक्स्ट्रा text box लेना है तो आप यहाँ से लिख सकते हो। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और इसमें से डिजाइन दिया गया किस तरह का आपको चाहिए। मैं यह सिंपल सा टेक्स्ट लेता हूँ और यहाँ को यहाँ पे राइट हैंड साइड में इसको पुट कर देता हूँ अच्छे से, ताकि और अच्छा लगे ये देखने में। और इसको मैं यहाँ पे पहले वाले डॉक्यूमेंट को, पहले वाले लिखा हुआ चीज़ को डिलीट कर देता हूँ यहाँ से, और यहाँ पे लिख दूंगा मैं अपना ही कोई notes, N O T E S notes, ऐसे करके लिख दूंगा दिस इज सम नोट्स, ऐसे करके मैं दे सकता हूँ, ठीक है। शिफ्ट होम से इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और इसको दो तीन लाइन कर देते हैं ताकि अच्छा लगे देखने में। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे तो नीचे आएगा और इसको देख सकते हैं मैंने दो लाइन लिख दिया। ऐसे करके आप लिखते जाएंगे और ये बढ़ता जाएगा, ठीक है। अब इसमें डिजाइनिंग डालना है तो आप क्या करेंगे, इस पे फॉर्मेट पे जाएंगे, सेव फील्ड पे जाएंगे, अगर कुछ करना है तो ऐसे करके आप डिजाइनिंग भी डाल सकते हैं और आउटलाइन अगर हटाना चाहते हैं तो आप आउटलाइन हटा भी सकते हैं और कलर भी दे सकते हैं अगर दूसरा कलर देना हो तो। और ये बहुत सारा ऑप्शन दिया है text box के साथ, इसको भी आप कर सकते हो। तो देखा आपने कि कैसे मैंने text box का इस्तेमाल किया। और इसके बाद आता है आपको क्विक पार्ट्स। क्विक पार्ट्स में क्या होता है, जैसे कि आपको कुछ कोई चीज़ें बार बार लिखना पड़ रहा है, है ना, किसी एक डॉक्यूमेंट में बार बार लिखना पड़ रहा है और आप कहीं काम करते हो, उस काम में आपको बार बार किसी चीज़ की जरूरत पड़ती है तो उसको आप लिख लेंगे। जैसे कि मुझे name, roll number, R O double L roll number और C L A double S, sorry C L A double S class, इतना चीज़ मुझे बार बार लिखना पड़ रहा है तो मैं बार बार नहीं लिखूंगा। मैं क्या करता हूँ, उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से। सिलेक्ट करने के बाद क्या करेंगे, क्विक पार्ट्स पे जाएंगे, सेव सिलेक्शन तो क्विक पार्ट्स कर लेंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे कोई नाम, यहाँ पे पहले से लिखा हुआ है वो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको मैं ओके कर देता हूँ, ये तो सेव हो गया, सेव सिलेक्शन में जाके वो सेव हो चुका है। अब जब कभी भी इसकी जरूरत पड़ेगी मुझे तो मैं क्या करूँगा, नेम टाइप करूँगा, N N A M E name, और, और क्या करता हूँ, एफ थ्री दबा दूंगा, ठीक है। जैसे एफ थ्री दबाएंगे तो आपको ये जितना लिखा हुआ था, सेव था, वो सारा आ जाएगा। जितना बार आप प्रेस करेंगे उतना बार आएगा। यहाँ पे आएंगे N A M E name लिखेंगे और एफ थ्री प्रेस कर देंगे। देख सकते हैं आपने कि कैसे ये चीज़ों को आप बार बार मैं रिकॉल कर रहा हूँ उस चीज़ से, ठीक है। तो ऐसे करके आपने क्विक पास को यूज कर लेना है। इसके बाद चलते हैं WordArt. WordArt क्या होता है, जैसे कि आपको कि अपने वर्ड डॉक्यूमेंट पे किसी भी स्टाइल में आपको चाहिए कोई वर्ड्स वगैरह, है ना, तो आप WordArt इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा आर्ट है, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसमें से इसमें कुछ लिख देता हूँ। देखते हैं ये पहले से लिखा हुआ है, भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका आर्ट लग गया। अब इस पर हमको कोई आर्ट लगाना है तो इसको भी सिलेक्ट करके और यहाँ से भी लगा सकते हैं। WordArt पे गए और इसको लगा दिया। अदरवाइज आपको नया लेना है वो भी आप लेके बना सकते हो। जैसे कि आप गए यहाँ पे WordArt पे सिलेक्ट कर लिया, ये अब जो भी लिखेंगे वो इसी में सिलेक्ट होगा, इसी में लिखाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको लिख लेना है। तो ये WordArt का कमाल हो गया। चलिए अगला है ड्रॉप कैप। जैसे आप न्यूज़पेपर देखे होंगे इंग्लिश वाला, उसमें क्या होता है, एक वर्ड बहुत बड़ा होता है, बाकी छोटा होता है। तो मैं इसको यहाँ से अचीव कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ड्रॉप कैप को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। देख सकते हैं ये स्टाइल हमको मिल चुका है। इस तरह का दो तीन स्टाइल दिया गया है, आपको जो पसंद है वो आप यहाँ से ले सकते हैं। क्लियर है। इसके बाद आता है signature लाइन। Signature लाइन में क्या होता है कि आपको कोई डॉक्यूमेंट लिखना है और लास्ट में आपको signature लेना है, एज लाइक जैसे आपके आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ऐसा ऐसा इफेक्ट चाहिए तो अपना signature लाइन बना भी सकते हैं। मैं क्या करता हूँ यहाँ पे एज signature करते हैं हम, एज signature पे गए और सॉरी यहाँ पे नेट पे जा चुके हैं हम, फिर से मैं इस पे जाता हूँ, signature लाइन पे जाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं signature सेटअप करने के ऑप्शन दे रहा है मुझे। यहाँ पे मैं अपना नाम लिख देता हूँ आर ए एम एन, और यहाँ पे मैं अपना टाइटल लेता हूँ और यहाँ पे ईमेल दे देते हैं, कुछ भी डमी दे देते हैं ईमेल, ऐसे मैंने दे दिया है, और at the rate Gmail dot com दे देता हूँ। जीमेल का स्पेलिंग गलत हो गया है, कोई दिक्कत नहीं, मैं सही कर देता हूँ, इसको ओके कर देता हूँ। ठीक है, आप देख सकते हैं ये हमको मिल चुका है, हमारा signature लाइन मिल चुका है। इस तरह का इफेक्ट चाहिए तो आपको signature लाइन पे मिल जाएगा। ठीक है, आगे है time and date. Time and date चाहिए तो आपको क्लिक कर देना है और इसमें से जो चूज करना है आपको जिस स्टाइल में चाहिए वो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पे मुझे टाइम एंड डेट मिल चुका है और ऐसे करके आप रिसीव कर सकते हो। इसके बाद है आपको ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या होता है कि आपको जैसे कि टेक्स्ट होता है तो उसको टेक्स्ट बोलते हैं, लेकिन ऑब्जेक्ट जो होता है शेप होता है या नहीं तो कोई पिक्चर होता है। इसको सिलेक्ट करना है अगर तो आपको यहाँ से क्लिक कर सकते हो, लेकिन ये अलग चीज़ है यहाँ पे, वो सिलेक्शन के लिए नहीं है। आपको ऑब्जेक्ट यानी कुछ आपको चाहिए, जैसे कि आ, मुझे नोटपैड एम एस पेंट का इस्तेमाल करना है पेंटिंग वगैरह वर्ड में, तो यहाँ से आप कर सकते हो। यहाँ पे जाएंगे, इसमें कुछ डिजाइन करेंगे और इसको कट कर देंगे तो यहाँ पे आपको डिजाइन आ जाएगा। मतलब किसी भी दूसरे सॉफ्टवेयर का चीज़ आपको यहाँ पे लिखना है या उस पर लाना है, जैसे कोई एक्सेल का पार्ट चार्ट चार्ट चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और एक्सेल का चार्ट भी यहाँ से आप ले आ सकते हैं। तो वो चार्ट आपको MS Word में आ जाएगा, एक्सेल वाला चार्ट। तो ऐसे करके ऑब्जेक्ट के थ्रू आप दूसरे सॉफ्टवेयर का इस चीज़ पे आप ला सकते हो। फिलहाल मैं इसको बंद कर देता हूँ, क्लोज कर देता हूँ, ठीक है, और don't save कर देता हूँ, ठीक है। करने के बाद ये आ जाएगा। उसके बाद मैं आप चलता हूँ MS Word पे, ठीक है। MS Word पे जाएंगे, MS Word पे जाते हैं, इसको don't save का ऑप्शन दे रहा है मुझे, इसको क्लिक कैंसिल कर देता हूँ मैं फिलहाल। और देखा आपने कि कैसे मैंने ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल किया। और इसके बाद आता है इक्वेशन एंड सिंबल। इसकी चर्चा हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।